दबंग 2 अपने आइटम सांग फैवी कॉल के बारे में एक एहम इंतिशाफ किया करीन कपूल का कहना है कि दबंग 2 में फैवी कॉल क्योंने आफर हुई तो वो इस गाने में पर्फार्म करने से गबरा रही थी इस गबराट की वज़ा ये थी कि मेरी शादी 16 अक्टोबर को हुई थी जबके फैवी कॉल की शूटिंग मेरी शादी के साथवे रोज यानि 23 अक्टोबर को शेडियोल थी मुझे फैवी कॉल को शूट करना था जिस पर मैंने सैफ अलिक खान से एजाद ली कि क्या वो इस गाने में मेरे परफॉर्म करने पर राजी हैं क्योंकि ये एक आइटम गाना है सैफ अलिक खान ने फौर हाँ कर ली खरीना कपूर का कहना था कि मुझे यकीन है कि बहुत सारे लोग ऐसा फैसला अपनी शादी की एक हफ़ते बाद किसी सूरत नहीं दे सकेंगे